आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
So the question is, हमसे कहा गया कि ये जो फिनोल है और इसकी रिएक्शन जो है वो जब हमने थैलिक एनहाइड्राइड के साथ कराई in the presence of concentrated H two S O four और इसको हमने जब हीट करा तो हमारा एक प्रोडक्ट बनता है एक्स, तो उस प्रोडक्ट को हम किस तरह से यूज़ करते हैं, right. In laboratory test for alcohols, acid base titration, food grade colourant या फिर प्रोटीन एस्टिमेशन के लिए। तो हमें पहले देखना होगा कि हमारा फिनोल और थैलिक एनहाइड्राइड रिएक्ट कैसे करते हैं। तो क्या होता है कि जब हम फिनोल और थैलिक एनहाइड्राइड की रिएक्शन कराते हैं, एक टेस्ट ट्यूब में हम फिनोल लेते हैं, थोड़ा सा थैलिक एनहाइड्राइड डालते हैं solid, concentrated H two S O four लेते हैं और इसको हम जेंटली हीट करते हैं। तो क्या होता है कि हमारे दो molecules of phenol phthalic anhydride के साथ रिएक्ट करके, क्योंकि concentrated H two S O four जो है वो हमारा डिहाइड्रेटिंग एजेंट होता है, तो हमारा एक एच टू ओ का मॉलिक्यूल रिमूव हो जाता है और ये तीनों मॉलिक्यूल्स जो हैं वो हमारे कंडेंस हो जाते हैं कुछ इस फॉर्म में, राइट। और ये जो अ, हमारा मॉलिक्यूल बनता है इसको हम कहते हैं फिनोल्फ्थलीन, राइट। और ये अ, जो होता है वो एक कलरलेस कंपाउंड होता है। तो आ, क्या हुआ कि फिनोल और थैलिक एनहाइड्राइड को रिएक्ट करा के हमारा क्या बना, फिनोल्फ्थलीन। तो फिनोल्फ्थलीन जो होता है एक्चुअली, और ये जो ये जो रिएक्शन होती है, इस रिएक्शन को हम कहते हैं थैलीन डाई टेस्ट, और इस रिएक्शन को हम यूज़ करते हैं for the estimation of phenols, right. तो हमें चेक करना है कि अगर कोई ऑर्गेनिक कंपाउंड है वो फिनोल है या नहीं, तो हम ये थैलीन डाई टेस्ट जो है वो करते हैं। अब हम कैसे देखते हैं कि हमारा ये कलरलेस कंपाउंड है, तो हम कैसे चेक करेंगे कि ये रिएक्शन पॉजिटिव हुई या नहीं। तो हम क्या करते हैं, ये जो हमारा रिएक्शन कंप्लीट होने के बाद हम सॉल्यूशन को एन ए ओ एच में ऐड कर देते हैं, जो कि एक basic सॉल्यूशन होता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि हमारा जो स्ट्रक्चर है वो कुछ इस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, राइट। तो फिनोल्फ्थलीन जो है वो बेस ऐड करने के बाद कुछ इस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, और क्योंकि इसमें हमारे कॉन्जुगेटेड डबल बॉन्ड्स होते हैं, इस वजह से हमारा ये स्ट्रक्चर जो होता है वो कलरलेस से पिंक कलर में कन्वर्ट हो जाता है, राइट। तो हमारा अभी जो स्ट्रक्चर था वो हमारा कलरलेस था, लेकिन हमारा बेस ऐड करने पे ये स्ट्रक्चर जो है वो पिंक कलर का हो गया, राइट। तो ये हुई फिनोल्फ्थलीन की हमारी basic फॉर्म। अब हम क्या है कि इसी स्ट्रक्चर में अगर हम एक्सेस ऑफ NaOH ऐड कर दें तो ये स्ट्रक्चर फाइनली इस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है, और ये जो होता है फाइनली एक कलरलेस कंपाउंड होता है, ठीक है। तो हमने एक प्रॉपर्टी फिनोल्फ्थलीन की ऑब्जर्व करी, वो क्या थी कि ये फिनोल्फ्थलीन हमारा बेस की प्रेजेंस में जो है वो कलर चेंज शो कर रहा है, और एक्चुअल में हम एसिड बेस टाइट्रेशंस में जो है वो यही प्रॉपर्टी यूज़ करते हैं। क्या होता है कि हमारा कोई कोनिकल फ्लास्क है, उसमें हमारे अननोन स्ट्रेंथ का कोई सॉल्यूशन है, मान लो ये एच सी एल है, राइट।
और इसकी अननोन स्ट्रेंथ है। और ये जो है वो हमारी ब्यूरेट है, इससे हम जो है NaOH solution में ऐड कर रहे हैं। जैसे ही हमारा इक्विवेलेंट पॉइंट आ जाएगा, हमारा पीएच सेवन हो जाएगा, वैसे ही हम जैसे ही एक्स्ट्रा NaOH की ड्रॉप ऐड करेंगे, सॉल्यूशन जो है वो हमारा basic हो जाएगा। और अगर हमने फिनोल्फ्थलीन इंडिकेटर यूज़ करा है, क्योंकि सॉल्यूशन basic हो जाएगा हमारा इक्विवेलेंट पॉइंट के बाद, तो basic सॉल्यूशन होने की वजह से हमारा सॉल्यूशन का कलर जो होगा पिंक हो जाएगा, राइट। पहले सॉल्यूशन एसिडिक था तो पहले ये कलरलेस था, basic होते ही ये हमारा कलरलेस से पिंक में कन्वर्ट हो गया और ये हमारा एक पॉजिटिव इंडिकेशन होगा इस एसिड, एसिड बेस्ड टाइट्रेशन के लिए। तो आ, हमने फिनोल्फ्थलीन को यूज़ किया एसिड बेस्ड टाइट्रेशंस में as a colour indicator, right. तो हमारा ऑप्शन बी जो है वो ठीक हो गया। एंड ऑप्शन से, ऑप्शन ए क्या कहता है कि ये लेबोरेटरी टेस्ट है फॉर अल्कोहल्स। अल्कोहल्स नहीं, इसे हम पर्टिकुलरली यूज़ करते हैं फिनोल्स के लिए या फिर सब्सटीट्यूटेड फिनोल्स के लिए। हम इसे अल्काइलिक अल्कोहल्स के लिए यूज़ नहीं कर सकते, तो ये ऑप्शन गलत है। और बाकी इसे हम कलरेंट या फिर प्रोटीन एस्टिमेशन के लिए भी यूज़ नहीं कर सकते। So option B is the correct answer, क्योंकि ये कलर चेंज करता है in the presence of base from colourless to base.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।